हेलो दोस्तों, आज दोस्तों हम आपको इन प्लांटरों के बारे में बताने जा रहे हैं। ये देखिए, आपका मिट्टी का है, सीमेंट का है, ये plastic का है और ये चीनी मिट्टी का है। ठीक है, तो इनमें सब में बेहतर कौन सा है गमला paudhe के लिए? ठीक है, देखिए पहला नंबर तो ये मिट्टी का पॉट आता है, है ना। मिट्टी के पॉट में प्लांट जो होता है ना, बहुत ही अच्छे से सरवाइव करता है, क्योंकि इसको मौसम कोई सा भी हो, ड्रेनेज भी अच्छा है ना, पानी भी जल्दी सूख जाता है, ठंडक भी रहती है, गर्मियों में ठंडक भी मिलती है प्लांट को, जड़ें खराब नहीं होती हैं। तो सबसे पहले नंबर पे तो मिट्टी का ही पॉट आता है और हम ज्यादातर करके लोगों को यही बताते हैं कि मिट्टी का पॉट लीजिए। दूसरे नंबर पे आता है ये सीमेंट का पॉट, है ना। सीमेंट का भी पॉट बहुत ही अच्छा होता है, आप इसमें भी प्लांट लगा सकते हैं, है ना। इसमें भी ऐसा ही है। इसमें क्या है, आप पानी जब देंगे ना तो आप का पानी दूसरे दिन ही सूख जाएगा, मिट्टी का पानी दूसरे दिन ही सूख जाएगा, है ना। और बहुत ही अच्छे से इन दोनों में पौधा सरवाइव कर जाता है। इन, इन इसमें जो है आप आउटडोर प्लांट लगा सकते हैं और आ, कहीं भी रख सकते हैं। आउटडोर में धूप में रखेंगे आप तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, लेकिन जब ज्यादा तेज धूप होती है तो तो शेड लगाना ही पड़ता है, है ना। चलिए अब हम आपको बताते हैं, अगर आप इन गमलों में नहीं लगाना चाहते हैं, उठाने रखने की वजह से भारी हो जाता है, तो अगर आप plastic का gamla लेना चाहते हैं तो plastic का gamla पहला नंबर तो आप बिना फूल का पौधा लगाइए इसमें, क्योंकि वो सिर्फ छाया में रखिए, आप धूप में ना रखिए। धूप में क्या होता है, plastic गर्म हो जाती है, गर्म होने की वजह से paudhe की जो जड़ें होती हैं गमले से मिल के चलती हैं, तो वो जलने लगती हैं, गर्म हो जाती है plastic. तो इसीलिए आप सिर्फ इसमें इंडोर वाला प्लांट लगाइए, जो शेडी एरिया में या छाया में रखने वाला प्लांट होता है वो लगाइए। और ड्रेनेज ऐसा होना चाहिए, देखिए ये हमने जैसे छेद किया है, है ना, ये देखिए कितने बड़े बड़े छेद, आप दो कर लीजिए, तीन कर लीजिए, चार कर लीजिए, और भी अच्छा है, चार कर लेंगे तो और भी अच्छा है। और छेदों पे गिट्टी लगा लिया करिए। गिट्टी ऐसी लगाया करिए कि जो टेढ़ी हुआ करे, गमले की टूटी हुई या फिर मटके की टूटी हुई हो, वैसी गिट्टी रखा करिए, है ना। इससे ड्रेनेज अच्छा रहेगा और आपका प्लांट की आपके प्लांट की जड़ें गलेंगी नहीं और सरवाइव भी अच्छे से करेगा। अच्छा, अब ये इसका भी चलन आ गया है आपका, क्या नाम है, चीनी मिट्टी के गमले का, तो इसमें भी आप लगा सकते हैं, लेकिन इसका सॉइल आप थोड़ा अलग तरीके से आपको बनाना पड़ेगा। जैसे कि इस तरीके से सॉइल बनाइए आप, जैसे कि सैंड वगैरह ले लीजिए थोड़ी बहुत, है ना, और खाद की मात्रा थोड़ी ज्यादा रखिए इसमें, क्योंकि खाद और सैंड इसमें रहेगी तो ड्रेनेज अच्छा रहेगा, ड्रेनेज अच्छा रहेगा तो जल्दी मिट्टी सूखेगी। यही चाहिए प्लांट को, है ना। जितनी जल्दी मिट्टी सूखेगी उतना अच्छा paudhe की ग्रोथ होगी, उतनी ही अच्छी ग्रोथ होती है paudhe की। तो आपको हमने बताया जिस तरीके से और कैसे कहाँ रखना है, आपके समझ में आया होगा।
और हमारी वीडियो अगर अच्छी लगी हो आपको तो वीडियो को लाइक करिए। हमारे चैनल पे अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इसी तरीके की नई नई जानकारी हम आपको देते रहेंगे। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में।